हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं exercise 5.3 arithmetic progression हम लोग पढ़ रहे हैं class 10। तो फाइनली फ्रेंड्स, इससे पहले वाला वीडियो आप लोग नहीं देखे, जैसे कि 5.1 और 2 का ऑल हिसाब, मतलब सभी हिसाब को मैंने आसान तरीका से हल कर दिया। यदि नहीं देखें डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी जाके आप लोग देख सकते हैं। और आज का जो वीडियो है वो तीसरा नंबर से स्टार्ट होगा, क्योंकि मैंने 1 2 ऑलरेडी पहले बना चुके हैं। यदि नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा। तो आज जो है हमारा तीसरा नंबर जो है, जिसमें 10 हिसाब दिया गया, उसमें हम लोग देखेंगे आज कितना तक हल कर पाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो आएगा आप लोग के लिए। तो फाइनली फ्रेंड्स, हम लोग तीसरा नंबर देख रहे हैं। यहाँ पे कह रहा है a equal 5 है और d equal 3 दिया हुआ है, ए एन जो है 50 दिया गया है और एन और एस एन ज्ञात करना। तो ए पी का जो सीरीज होता है ना, उसके लास्ट जो पद आता है, लास्ट पद आता है वो, उसको हम बोलते हैं एन, ठीक है। डी सर्वांतर हो गया, मतलब पहला पद और दूसरा पद के माइनस वाला जो होता है, पहला पद और दूसरा पद माइनस पहला पद, वो सर्वांतर हो गया डी। और ए तो पहला पद आप लोग को पता है। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे ज्ञात करने के लिए बोल रहा है एन और एस एन, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे, पहले एक हिसाब समझ लीजिए, we know that, आप लोग लिख सकते हैं, हम जानते हैं, ठीक है। क्या जानते हैं, a n equal a plus n minus 1 into d, ये वाला जानते हैं। और एस एन मैंने इससे पहले वाला वीडियो में सिखाया था, S n equal n by 2 into 2a plus n minus 1 into d, ठीक है, ये सिखाए थे। अब आप लोग को एक और सिखाते हैं, या इस फॉर्मूले के लिए आप लोग एक और फॉर्मूला होता है उसका, वो होता है, आप लोग को बताते हैं, एस एन इक्वल होता है n by 2 into a plus l। अब भाई आप लोग ये सोच रहे होंगे सर एल क्या है, तो एल जो हो गया ये लास्ट पद जो है ना, लास्ट पद दिया हुआ है, एल हो गया, ठीक है। लास्ट पद को क्या बोलेंगे हम, लास्ट पद को हम एल से सूचित करते हैं, ठीक है। और ए देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, यदि ऐसा कंडीशन आवे, हिसाब में ऐसा कंडीशन आवे, यदि पदों का योग बोले और लास्ट पद दिया रहे और ए मालूम रहे, तो आप लोग आराम से निकाल सकते हैं। लेकिन हमको दोनों ही जगह एन का बहुत ही मैंने है, एन जानना बहुत ज़रूरी है, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, चाहे आप इससे बनाओ चाहे इससे बनाओ, लेकिन एन जानना ज़रूरी है। तो हमको जी यहाँ पे एन मालूम नहीं है यहाँ पे, तो हम लोग पहले किस चीज़ से निकालेंगे एन। एन ज्ञात करने के लिए हम, मेरे लिए बेस्ट फॉर्मूला ये है, a n equal a plus n minus 1 into d, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग देख लेंगे जो दिया गया है वो देख लीजिए, ठीक है, डिटेल से पूरा बता दिए। आप देखिए यहाँ पे लिखेंगे गिवन, आप लोग लिखेंगे दिया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। ए इक्वल दिया हुआ है 5, डी इक्वल दिया हुआ है 3 और ए एन इक्वल दिया हुआ है 50, ठीक है। एन इक्वल what, मतलब यहाँ पे कुछ नहीं, और एस एन इक्वल भी व्हाट, मतलब कुछ नहीं दिया। ये दोनों हम लोग को ज्ञात करना है, ठीक है। पहले एन ज्ञात कर लेते हैं, उसके बाद फटाक से निकाल लेंगे। चलिए लिखेंगे हम लोग A n equal a plus n minus 1 into d। तो ए एन कितना दिया हुआ है, देखिए 50 दिया गया है, ठीक है। ए का मान 5 प्लस एन का मान निकालना ही है, नहीं दिया हुआ है, डी का मान दिया गया है 3, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे 50 माइनस 5, क्योंकि ये प्लस में है तो इधर आके क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा, तो इक्वल हो जाएगा n minus 1 into d। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 45 equal n minus 1 multiply 3, ठीक है। अब यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ तक समझ गए होंगे, ये सेम टू सेम उतार दिए, इसको माइनस का 50 माइनस 5 तो 45 हो गया, n minus 1 equal 3, ये डी का मान रखे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे n minus 1 equal क्या हो जाएगा, इधर गुना में है तो इधर आके क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा, 45 भागा 3, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए 45 आ गया, तो यहाँ पे आप लोग कर सकते हैं कितना, 15 तिया 45, ठीक है। तो n minus 1 equal क्या आ गया 15, तो 15 आ गया, तो 1 इधर है माइनस में है तो इधर आके क्या हो जाएगा प्लस में, तो यहाँ पे लिखेंगे n equal 15 plus 1, तो n equal क्या हो गया 16, मतलब n निकल गया। अब आप चाहो तो इस फॉर्मूले पे भी ज्ञात कर सकते हो, और आप चाहो तो इस फॉर्मूले पे n निकालने के लिए बोल रहा था तो n मैंने यहाँ पे निकाल दिए, देख लीजिए n निकल गया। अब एस एन निकालना है तो आप दोनों फॉर्मूला आप चेक कर सकते हैं, निकल जाएगा, लेकिन हमको शॉर्टकट और बेटर यही लग रहा है तो इसी पे ज्ञात कर लेते हैं एस एन। जो एस एन निकालना हम लोग को, तो यहाँ आप देख लीजिए एस एन का मान क्या है, एस 16 है, एन दिया हुआ ना 16, एस 16 का मान निकालते हैं, तो एन का मान क्या 16/2, ठीक है। अब ए का मान देखिए, बहुत अच्छा समझिए, ए का मान 5, 5 प्लस एल का मान मतलब लास्ट पद, जो ए एन का जो ये एपी सीरीज का लास्ट पद क्या दिया है 50 दिया है, तो लिख दीजिए यहाँ पे 50, ठीक है। अब यहाँ पे S16 equal लिखेंगे 8, ये कट जाएगा, ठीक है, 2 2 8 16। अब यहाँ पे क्या हो गया 50, और यहाँ पे क्या है 5, 5 और 50 को ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा 55। अब सिंपल सा है, S16 equal क्या हो जाएगा, इस दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे और मल्टीप्लाई करने के बाद आ जाता है मेरा 440, 8 पंचे 40 का 0, 8 पंचे 40, 40 जो बचा हुआ था 4 जोड़ दिए तो 444 हो गया, ठीक है। तो यहाँ तक आप लोग कंप्लीट समझिए। और यहाँ पे जो बोला जा रहा था एन बोला जा रहा था और एस एन निकालने के लिए, तो हमने दोनों चीज़ निकाल दिया, कहीं कोई दिक्कत नहीं हुआ समझने में, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं अब नेक्स्ट वाला देखते हैं। यार वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करना, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना, आपका एक लाइक शेयर मुझे मोटिवेट करता है कि नई वीडियो बनाने के लिए। देखते हैं हम तीसरा नंबर का दूसरा नंबर हिसाब, ठीक है। ये बहुत ही अच्छा हिसाब है और मज़ेदार भी, क्योंकि इसमें आप चाहे तो पहले डी निकाल लो, चाहे तो आप S13 निकाल लो, ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं हुआ। चलिए जो रूल्स है उसी रूल पे चलेंगे हम लोग। सबसे पहले देखिए ए इक्वल 7 दिया है और A13 equal 35 दिया हुआ है, डी और S13 ज्ञात करने के लिए बोल रहा है। तो सबसे पहले जो दिया हुआ है लिख लेंगे, दिया है A equal 7, A 13 equal 35 और डी इक्वल what, कुछ नहीं, A 13 equal what, मतलब ये दोनों हमको ज्ञात करना है। इसको हम इसलिए घेर देते हैं ताकि हमको ज़्यादा इस पर फोकस करना है, ठीक है। चलिए हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे a equal 7 है, a 13 equal 35 दिया हुआ है। सबसे पहले हम लोग d ज्ञात कर लेंगे, d ज्ञात कर लेते हैं। तो a 13 को आप लोग कैसे लिख सकते हैं, पहले वाले हिसाब में हम बताए थे, ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे हो जाएगा 35, मतलब a plus 12d 12 1 13 हो जाएगा ना, तो 12d और इक्वल 35, ठीक। तो अब इससे हम d निकाल लेते हैं, तो a plus 12d 13 हो गया ना। तो ये जो देखिए यहाँ पे a का जो मान, सॉरी यहाँ पे a का जो मान दिया हुआ है 7 दिया हुआ है, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं 7 प्लस 12d equal 13 5। लगता है मुझे समझ नहीं पाए। देखिए यहाँ पे a plus 12d equal 13 5, इसी को लिखे हम, ये वाला जो a 13 equal 35 दिया है, तो a plus 12d equal 35 इसी को लिखे है। तो a का मान दिया हुआ था 7, तो हम लिख दिए 7 प्लस 12d और यहाँ पे 35। तो अब देखिए यहाँ पे क्या करते हैं, 12d equal a इधर प्लस में तो इधर आके क्या हो जाएगा माइनस में, ठीक है। तो यहाँ पे 12d equal लिखेंगे, इसको जब माइनस करेंगे तो आ जाता है 28, ठीक है, 28 आ जाता है। तो अब d equal आप लोग लिख सकते हैं 28/12, ठीक है। अब आराम से इसको काट लीजिए, 14 दूना 28, 6 दूना 12, 7 दूना 14, 3 दूना 6, ठीक है। तो d equal 7/3 यहाँ तक निकल गया। अब हमको जो है d मालूम हो गया, पहला कंडीशन मैंने पूरा कर लिया। यहाँ पे बोल रहा था d निकालने के लिए, d निकाल लिया। अब हमको निकालना है S13, ठीक है, S13 equal S13 निकालना है, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं कि यहाँ पे देखिए भी लास्ट पद भी दिया गया है, S13 दिया गया है, मतलब ये जो पद चल रहा है AP का सीरीज का, ये 13 तक चलेगा, ये 13 तक चलेगा, ये 13 मतलब ये 13 तक, और उसका पद जो लास्ट पद जो आया है 35 दिया हुआ है। तो हम लोग को पता है AP का सीरीज जो है यहीं तक दिया गया है, ठीक है। तो हमको लास्ट पद पता ही है, तो हम चाहे तो दो फॉर्मूला है, SN equal आप लोग जानते हैं n/2, फिर से हम दोहराते हैं 2a plus n minus 1 into d। तो जब हमको सारा चीज़ पता है और होता है, आप लोग जान रहे हैं यहाँ पे n/2 a plus l, ठीक है, इस पर आराम से बना लेते हैं। तो n का मान क्या होगा, n कौन सा होगा, तो भाई सबसे बड़ी बात होता है आप लोग को n पता करना। देखिए ये जो है a13 जो कि लास्ट पद दिया गया है, ये लास्ट पद दिया गया है 35 ना, तो a13 दिया हुआ ना, तो a का a13 दिया हुआ, तो n जो है ये 13, n जो दिया गया है 13 दिया गया है, ठीक है, ये समझ गए। अब आप लोग को कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। तो n equal क्या हो गया यहाँ पे 13/2, और a का मान पता है 7, और लास्ट जो पद दिया गया इस AP के सीरीज में 35 दिया गया है, 35 दिया गया है, तो आप लोग यहाँ पे 35 लिख सकते हैं, 35। अब इसको आराम से क्या कीजिए, ऐड कर दीजिए। यहाँ पे 35 और 7 कितने हो जाता है, 35 और 7 30 और 7 हो जाता है 42, यहाँ पे हो गया, यहाँ पे 42 लिख दिए। अब क्यों लिख दिया कि यहाँ पे गुना ही होगा, हमको पता है ब्रैकेट में। तो अब यहाँ पे देखिए ये कट जाता है 21 दूना 42, ठीक है। अब 13 बच गया, 13 मल्टीप्लाई 21। अब इसको गुना कर दीजिए। जब आप लोग गुना करेंगे तो आराम से इसको निकाल सकते हैं। 13 मल्टीप्लाई 21, ये आप लोग गुना कर दीजिए, आपका S13 निकल जाएगा। चलिए हम निकाल के देखते हैं। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पे गुना भी कर दिया, देख लीजिए इसका 21 गुना 13 कर दिए, ठीक है, 13 गुना 21 बात बराबर ही है। तो यहाँ पे आ जाता है मेरा 273। तो SN equal क्या हो गया मेरा 233। तो मतलब S13 जो निकल के आया, S13 equal क्या निकल के आया 273, ये निकल के आया। और D बोल रहा था तो D हमने यहाँ पे निकाल ही दिए। चलिए हम लोग देखते हैं तीसरा नंबर सवाल। तीसरा नंबर में क्या दिया गया है। तीसरा नंबर का तीसरा सवाल हम लोग देखेंगे और बहुत ही अच्छा सवाल दिया है, कहीं कोई दिक्कत नहीं, और इसको ज़्यादा बनाने में टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। A12 दिया है, A12 equal दिया है कितना 37, बहुत अच्छा। D equal दिया हुआ है 3, और A क्या निकालना है, A और सॉरी S12 निकालना है, ठीक है, जो कि नहीं दिया गया, ये दोनों निकाल दिया गया है। तो आप लोग भी इसी तरह हाईलाइट कर लीजिए इसको, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे लिखेंगे जिस तरह बनाते हैं, दिया है A12 equal 37 और D equal 3। तो A12 को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, इससे पहले वाला भी सब में हम इस बात का डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे A plus 11 D equal 37, ठीक है। तो यहाँ पे जो है A 37 दिया हुआ है, A12 equal 37 दिया हुआ है। हमको ज्ञात करना क्या है, D ज्ञात करना है, ठीक, मतलब A ज्ञात करना है, A ज्ञात करना है और A S12 ज्ञात करना है। देखिए यहाँ पे A plus 11 D का मान दिया हुआ है ना, यहाँ पे हिसाब में भी दिया हुआ है, तो आराम से 11 मल्टीप्लाई 3 कर दीजिए इक्वल 37। तो A plus 11 तिया 33 इक्वल 37, ठीक। यहाँ तक समझने में कहीं कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा बाबू। A equal क्या लिखेंगे, 37 माइनस 33, तो A equal निकल के आ गया 4, कहीं कोई दिक्कत नहीं हुआ। यहाँ पे 11 तिया 33 कर दिए, D का मान रखे थे, यहाँ पे देखिए D है, D का मान रख दिए थे, और यहाँ ये 33 है, A plus 33, इधर आके प्लस में है तो इधर आके माइनस में हो गया, 37 माइनस 33 तो इक्वल आ गया 4, माइनस कर दिए तो 4 आ गया। चलिए ये निकल गया मेरा पहला कंडीशन पूरा। अब A पता है और A12 तक की बात चल रहा है यहाँ पे, और A12 ज्ञात भी करना है, ठीक है। तो मतलब A12 का जो लास्ट पद जो दिया गया है, A12 AP का सीरीज जो है A12 तक ही चलेगा, 12वां पद तक चलेगा और 12वां पद जो दिया गया है 37 दिया गया है, तो हमको लास्ट पद पता ही है। एस एन इक्वल क्या निकल लगा लेंगे हम लोग, n/2 into a plus l, क्योंकि ए तो निकल ही गया, एल का मान पते है, तो एन जो हो गया मेरा क्या हो जाएगा यहाँ पे, एन का मान 12 हो जाएगा, क्योंकि लास्ट जो दिया गया एन ही होगा, ए 12। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे 12/2। आप लोग दोनों फॉर्मूलाज बना सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं। मेरे पास कम टाइम समय है इसलिए हम आपको बताते हैं, और शॉर्ट यही होता है, आप लोग भी कोशिश करें इस चीज़ बना के। ए का मान क्या निकल गया है 4 प्लस एल जो है 37 दिया गया है, 37 मतलब लास्ट पद। और यहाँ पे देख लीजिए क्या करते हैं, अब इस दोनों को ऐड कर दीजिए, तो यहाँ पे ऐड करने के बाद आ जाता है 37 4 41, 37 4 41, ठीक है, यहाँ पे आ जाता है 41। अब यहाँ पे देखिए, अब आपका मन मर्जी है, आप जैसे भी कीजिए, तो हम यहाँ पे भाग देते हैं, 6 दूना 12, तो यहाँ पे आ गया 6 मल्टीप्लाई 41, तो आप लोग यहाँ पे 41 और 6 मल्टीप्लाई 6 कम 6, 6 चौके 24, मतलब ये आंसर हो गया। तो यहाँ पे हो गया, ये निकल गया S12 equal 246 और ए इक्वल दोनों चीज़ हम निकाल चुके हैं यहीं पे, ए इक्वल 4 निकल गया। दो चीज़ बोल रहा था निकालने के लिए, तो दो चीज़ ए इक्वल और S12 equal दोनों निकाल दिए। अब हम लोग देखेंगे चौथा नंबर हिसाब, ठीक है, चौथा नंबर हिसाब में देखते हैं क्या दिया गया है। फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं चौथे नंबर पे हिसाब पे। यदि आप लोगों को 1 2 3 कहीं कोई प्रॉब्लम होगा तो कमेंट जरूर करना यार, वीडियो को लाइक जरूर करना, आपका एक लाइक मुझे मोटिवेट करता है कि नई वीडियो बनाने के लिए। और साथ ही आप लोग कमेंट करके बताएं आप लोग को कौन सा टॉपिक चाहिए, कहाँ प्रॉब्लम हो रहा है, सारा चीज़ बात। चलिए देखते हैं हिसाब को बिना टाइम गंवाते हुए। यहाँ पर दिया चौथा नंबर, तीसरा नंबर हिसाब का चौथा नंबर सवाल है। A3 equal 15, बहुत अच्छा। A10 equal 125 दिया गया है और डी ज्ञात करना है और A10 ज्ञात करना। चलिए थोड़ा सा हम लोग दिमाग लगाते हैं। यहाँ पे दिया गया जो है, दिया है A3 equal 15 लिख लेंगे। तो यहाँ पर देखिए S10 equal दिया गया है 125 और D equal कुछ नहीं और A10 equal कुछ नहीं। चलिए हाईलाइट में मार देते हैं इसको, मतलब ये दोनों जो है हमको ज्ञात करना है, D का मान और A10 का मान, ठीक। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं ये जो A3 दिया गया है, सबसे पहले हमको D निकालना होगा, उसके बाद A10 निकालेंगे, ठीक है। तो D निकालने के लिए थोड़ा लफड़ा होगा, क्या लफड़ा होगा, A plus 2D लिखिएगा इक्वल 15। A3 को इस तरह लिख सकते हैं, A plus 2D equal 15, जी बोलिए हाँ लिख सकते हैं। चलिए तो A equal क्या हो जाएगा, इधर A का मान निकालना जरूरी है ना, तो यहाँ पर लिखेंगे 15, ये इधर चला जाएगा 15 माइनस 2D plus में इधर आके माइनस हो जाएगा, ये इक्वेशन मान लीजिए पहला, ठीक। अब इसको यहीं पे रहने दीजिए। अब ये जो है सुख समय चार्ट, ये S10 equal 125, इसको भी थोड़ा देख लेते हैं, ठीक है। S10 equal ऐसे करके लिख लेना जैसे लिख रहे हैं, AP के N पदों का योग बराबर होता है Sn equal n by 2, ठीक है, into 2a plus n minus 1 into d। कहीं कोई दिक्कत नहीं, यहाँ तक आप लोग जानते हैं। तो देखिए यहाँ पे S10 equal दिया है 125, ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पे Sn जो n का मान है वो 10 दिया गया है, ठीक है, तो यहाँ पे लिख लेंगे Sn के जगह पे 125, ठीक है, इक्वल n का मान क्या 10 बाय 2, ठीक। अब यहाँ पे बाकी जो दिया गया है 2a plus n minus 1, n का मान दिया गया है ना, n का मान दिया गया है 10 माइनस 1 और d का मान नहीं दिया, d का मान निकालना है ना। चलिए कोई दिक्कत नहीं, यहाँ तक समझने में 125 इक्वल 5 ये खत्म, और यहाँ पे a का मान भी पता नहीं है ना, नहीं है, 2a plus 9 क्या हो जाएगा 9, और मल्टीप्लाई d करेगा तो d ही हो जाएगा 9d। चलिए यहाँ तक आप लोग समझ ही गए होंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। चलिए अब हम लोग देख लेते हैं, ये जो है इसको थोड़ा हम सीधा कर लेते हैं, ठीक है। इसको इधर लिखिए 2a plus 9d, ठीक, इक्वल ये जो है इधर गुना में इधर क्या हो जाएगा भाग में हो जाएगा, तो क्या लिखेंगे हम लोग 125, चलाकी करते हुए 5 से काट देंगे तो 25 आ जाएगा। अब कुछ छोटा सा हुआ 2a plus 9d equal 25। चलिए यहाँ तक समझ में आ गया। अब समीकरण एक जो माने थे हम लोग, सॉरी यहाँ पे दो लिख दिए हैं, एक माने थे, ये समीकरण एक में a का मान ज्ञात करना है, ठीक है। A का मान रखने पे a equal लिखे हैं ना, a equal क्या लिखे हैं यहाँ पे 15 माइनस 2d लिखे हैं, और यहाँ पे भी हम a का मान निकालेंगे। तो यहाँ पे आप लोग को लिख लेना है सिंपली, पहले समीकरण एक में ए का मान रखने पे, ठीक है, इस तरह लिख लेंगे रखने पे, तो a equal 15 minus 2d दिया हुआ है, ठीक है, दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक। तो अब हम लोग यहाँ पे जो दिया गया निकाले हैं वो लिख लेते हैं। चलिए यहाँ पे दिया हुआ है 2a, क्या दिया है 2a, तो यहाँ पे 2a, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 2a, ठीक है, 2a हो जाएगा, 2a हो जाएगा ना, या तो आप लोग ऐसे लिख सकते हैं 2a, तो a का मान 2 दे दीजिए और इसको ब्रैकेट कर लीजिए, ठीक, बहुत अच्छा होगा। ताकि यहाँ पे लिखिए क्या हो जाएगा 15 माइनस 2d, ठीक। अब जो बचा हुआ है प्लस 9d equal क्या बचा हुआ है 25, तो 25 से लिख देंगे। अब ये कैसे हुआ, देखिए यहाँ पे 2a 2a था, तो यहाँ पे हम ब्रैकेट कर लिए 2a का मान, नहीं तो पूरा लफड़ा हो जाते। यहाँ पे 2a लिख लिए, a का मान 2 दे दिए और 15 माइनस 2d तो था ही, तो लिख दिए ही है सेम टू सेम 9d। अब आगे का समझिए, आगे क्या करते हैं हम लोग, इस दोनों को मल्टीप्लाई कर लीजिए, आसान हो जाएगा। 30 माइनस 2d plus 9d, ठीक है, इक्वल 25, तो यहाँ पर हो जाता है 30 माइनस 5d minus 5d, ओ सॉरी यहाँ पे 2 से मल्टीप्लाई किए तो ये भी 4 हो जाएगा ना, 4 हुआ तो अच्छा 4 हो गया, तो अब हो गया 5d, 4 5, ये प्लस में इधर माइनस में, तो प्लस माइनस माइनस हो गया, 5d हो गया इक्वल 25, ठीक है। अब देखिए मज़ा आएगा, अब यहाँ पे लिख लीजिए 5d equal यहाँ पे 25 माइनस 30, ठीक है, तो 5d equal क्या हो गया यहाँ पे माइनस 5, ठीक है, तो ये 5 5 खत्म, तो क्या हो गया -1 हो गया, डी इक्वल मेरा निकल गया 1। इतना करने के बाद, अब इतना करने के बाद हम लोग को निकल गया। अब ए 17 निकालना है, ए 10 निकालना है, सॉरी ए 10 निकालना है, ए 10 निकालना है। तो हमको डी का मान पता चल गया, डी का मान मैंने यहाँ पर निकाल दिया -1, ठीक। तो अब समीकरण 1 में डी का मान रखने पे, समीकरण 1 यही ना है, ये है, तो इसमें 1 का जो है डी का जो मान रख दीजिए। अब यहाँ पर लिख लीजिए अच्छी तरह से, समीकरण 1 में डी का मान रखने पर अब देखिए समीकरण a equal 15 minus 2d दिया हुआ है, तो a equal 15 दिया हुआ है और d का जो मान अभी मैंने निकाला -1, तो मल्टीप्लाई कर दीजिए -1 से, तो a equal क्या हो गया यहाँ पे 15, और ये प्लस माइनस माइनस ही कर देगा तो प्लस हो जाएगा 2 हो जाएगा ना, माइनस ये मल्टीप्लाई करेगा तो माइनस एन हो जाएगा, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, -2 और माइनस यहाँ पे दिया हुआ है ये तो +2 हो जाएगा। तो ए इक्वल क्या निकल के आ गया यहाँ पे 17, तो ये इक्वल निकल गया मेरा 17। आराम से निकाल लिए हम लोग। अब हम लोग को जो निकालना था ए 17 निकालना था, सॉरी ए 10 निकालना था। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे ज्ञात कर लिए, ए का मान ज्ञात कर लिए। तो देखिए सब चीज़ जरूरी बात जो होता है ए का मान और डी का मान, दो पद जरूरी है हमको। पहले ए ज्ञात हो जाए और डी ज्ञात हो जाए, दुनिया का सर हर पद ज्ञात कर लेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हमको ए 10 निकालना है, ए 10 निकालना है तो आराम से कोई दिक्कत नहीं, यहीं पे हम आप लोग को बताते हैं, चलिए दिखाते हैं। यहाँ पे हम लोग लिख लेंगे ए एन इक्वल होता है a plus n minus 1 into d, ये होता है। तो अब आप लोग को पता है क्या ए 10 निकालना है, ए 10 निकालना है, तो यहाँ पर लिख लीजिए ए 10 इक्वल 17, ए का मान 17, 17 देंगे, प्लस एन का मान 10 ना, वहाँ पे भी हम लोग रखे थे एन का मान 10 रखे थे, यहाँ पे देख लीजिए रखे थे ना 10, क्योंकि S10 दिया था। चलिए यहाँ पे हो जाएगा 10 माइनस 1 मल्टीप्लाई डी का मान -1, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग लिखिएगा ए 10 इक्वल 17 प्लस यहाँ पे 9, मल्टीप्लाई जब होगा इससे तो -9 ये हो जाएगा। चलिए कोई दिक्कत नहीं, प्लस माइनस ए 10 इक्वल लिख लीजिए, प्लस माइनस माइनस 17 माइनस 9, तो ए 10 इक्वल क्या हो जाएगा 8, जो कि निकालना था। इस तरह से मतलब पूरा का पूरा लॉन्ग हो गया, यहाँ से यहाँ तक में पूरा का पूरा लॉन्ग है यार, कहीं कोई दिक्कत नहीं, आप लोग समझ गए तो बहुत अच्छा है। देखिए हम लोग ने यहाँ पे क्या किए, इसको तोड़ दिए, यहाँ तक समझ गए थे। फिर हमने एस एन पे ध्यान दिया, एस एन पे ध्यान देने के बाद जो हम डी निकाल लिए, अब हमको डी निकालने के बाद जो है यहाँ पे हम डी का मान 1 में रख दिए तो ए का मान निकल गया, और ए डी निकल गया ही ए डी और निकल गया ए और डी निकल गया, तो फाइनली हम सारा चीज़ निकाल सकते थे। इस पर देखिए तोड़ दिए, ये थोड़ा लॉन्ग था। चलिए हम लोग देखेंगे 3 का 5 नंबर हिसाब हम लोग देखेंगे 5 नंबर, 5 नंबर में डी इक्वल दिया है 5, एस एन इक्वल 75 और ए ज्ञात करना और ए 9।
A9 ज्ञात करना है। सबसे पहले यहाँ पर लिख लेते हैं, दिया है d equal 5 और S9 equal 75, a equal कुछ नहीं और A9 ज्ञात करना है, ये दोनों ज्ञात करना है। इसको पहले हाईलाइट के डब्बे में डाल देते हैं। तो सबसे बड़ी बात आप लोग ये लिखेंगे, सबसे पहले AP का n पदों का योग बराबर होता है Sn equal n by 2 into 2a plus n minus 1 into d। चलिए क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमको देखिए d दिया गया है और Sn equal 75 दिया है, तो इसको हम पहले तोड़ेंगे, ठीक है, a निकालेंगे, उसके बाद a9 d निकल ही जाएगा। उससे पहले हमको d निकालना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग पहले निकाल लेते हैं, ये निकालना है। तो ये निकालने के लिए यहाँ पे सिर्फ 5 दिया गया है, तो यहाँ पे Sn है तो इसे Sn पे ध्यान दे देते हैं। तो Sn का मान दिया है 75, तो n का मान क्या हो गया 9 और ये 75 हो गया, ठीक है। चलिए Sn equal क्या हो जाएगा 75, n का मान क्या हो जाएगा 9 बाई 2 प्लस 2, a का मान दिया गया है नहीं ना, तो मल्टीप्लाई a ही रहने दीजिए, प्लस n का मान दिया गया है यहाँ पे 9 जो लिए हैं ये वाला, तो 9 ही हो जाएगा। तो यहाँ पर हो गया 9 माइनस 1 इंटू डी का मान माइनस 5 दिया हुआ है, ठीक है, डी का मान दिया गया है तो ए का मान आराम से निकल जाएगा 75 हो जाएगा इक्वल 9 बाय 2, ठीक है। यहाँ पे 2a plus यहाँ आप देख लीजिए 8 हो जाएगा और 8 को जब मल्टीप्लाई करेंगे 5 से तो क्या हो जाएगा 40। चलिए यहाँ आप थोड़ा शॉर्ट कर दिए हैं, दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहाँ पर लिख लीजिए आप लोग 75 इक्वल 9 बाय 2 और यहाँ पे जो है 2a plus 40। तो यहाँ देखिए दोनों में डिवाइड करना है, ठीक है, यहाँ पे ये दोनों को डिवाइड करता है, मल्टीप्लाई तो इधर डिवाइड हो जाएगा, डिवाइड करता है। तो यहाँ पे देखिए आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं, क्या करिएगा यहाँ पे इसको काट दीजिए, ये खत्म हो गया, इसको काट दीजिए, क्या हो गया 20। अब यहाँ पे जो बच गया 75 इक्वल 9a, 9a, ठीक है, ये भाग में दिया गया था तो ये कट गया और ये कट गया, 9a यहाँ पर हो गया 9a plus क्या 20, ये इसको भी मल्टीप्लाई करेगा, इसको मल्टीप्लाई करेगा किया तो 9a आ गया, इसको मल्टीप्लाई करेगा तो क्या हो जाएगा 180। चलो बहुत अच्छा, 75 इक्वल 9a plus 180। तो आप लोग यहाँ पे लिख सकते हैं 9a equal 180 minus 75, ये इधर प्लस में तो इधर आके माइनस में हो जाएगा, तो 9a equal क्या हो गया, माइनस कर दीजिए इसको, जब माइनस करते हैं तो आ जाता है 105, तो 105 आ जाता है। तो अब इसको मल्टीप्लाई करके डिवाइड कर देना, ए इक्वल क्या हो जाएगा, इधर गुना में इधर आके भाग में हो जाएगा 105 इक्वल 9। तब इसको काट दीजिए, ये ख़त्म हो जाएगा, 35 और ये 3 3 9, 35 3 105, ठीक है, और यहाँ पे 3 3 9, तो यहाँ पे आ गया टोटल। बात करें तो ए इक्वल आ जाता है 35/3, ये हो गया, ये निकल गया। अब हम लोग को ज्ञात करना है यहाँ पे S9, ठीक है, A9 ज्ञात करना है ना, A9 तो आराम से ज्ञात कर लेंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं। तो हम लोग जानते हैं, लिखेंगे यहाँ पे नीचे में, इसके नीचे में लिखना आप लोग को, हम यहाँ लिख देते हैं we know that, या हम जानते हैं, ठीक है, a n equal होता है a plus n minus 1 into d। चलिए आराम से इसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे। तो a9 निकालना है, ठीक, a9 equal लिखेंगे, यहाँ पे a का मान जो निकला 35 बटे क्या 3 प्लस n का मान यहाँ पे हम लोग रखे थे 9, तो यहाँ पे भी रखेंगे 9 माइनस 1, और d का मान तो पता ही है मल्टीप्लाई 5 दिया हुआ है d का मान, ठीक है। तब यहाँ पे देख लीजिए a9 equal लिखेंगे 35 प्लस सॉरी 35/3 प्लस यहाँ पे आ जाएगा 8 ना, इसको माइनस करेंगे 8 मल्टीप्लाई 5, तो a9 equal लिखेंगे 35/3, यहाँ पे यही चलेगा। अब यहाँ पे देख लीजिए ये जो है दोनों को मल्टीप्लाई कर लेते हैं, जब यहाँ पे दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आ जाता है 40, ठीक है, 40 आ गया, ये प्लस का है तो प्लस दे देंगे, यहाँ कुछ नहीं तो 1 दे देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे लॉसो मौसो कला चलेगा, आराम से चलाते हैं यहाँ पे। तो a9 equal लिख लेंगे, तो इसका LCM आ गया 3 और यहाँ पे लिख लेंगे 35, क्योंकि 3 डिवाइड 3 तो क्या आ गया 1, और 1 को मल्टीप्लाई करेंगे 35 में तो 35 हो जाएगा, प्लस यहाँ पे 3 1 जा 3, तो यहाँ पे क्या है 40, 40 दिए 120, यहाँ पे क्या हो जाएगा। अब यहाँ पे प्लस थोड़ा और लफड़ा, थोड़ा लफड़ा क्या है, ये माइनस में निकला था, ठीक है, सॉरी यहाँ पे गलती हो गया, ये माइनस में निकला था क्योंकि यहाँ पे जो है इसका 105 जो निकला था ये माइनस में ही निकला था, हाँ, तो यहाँ पे जो है 35 जो आ गया माइनस में आ गया आप लोग का, ठीक, तो इसको माइनस कर लीजिए, प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस 85/3 इसका आंसर हो जाएगा। यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था, देख लीजिए ये 9a equal लिखेंगे 75 माइनस 180, क्योंकि ये जो है 75 ये प्लस में था तो इधर आके माइनस में हुआ, तो हम लोग ये से भी लिख सकते थे। यहाँ पे ये वाला जो था 75 को हम लोग लिख सकते थे, यहाँ पे देख लीजिए 75 इक्वल 9a plus जो है 180, तो 180 है, तो ये आप लोग ऐसे भी लिख सकते थे 75 माइनस ये प्लस में तो इधर आके माइनस में हो जाएगा तो इक्वल 9a, तो इस तरह लिख सकते थे। तो हमको यहाँ थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था, तो आप लोग समझ लीजिए ये 75 हो गया, 75 माइनस 180, तो या यहाँ पर हो गया 105, ठीक है, माइनस में आ गया 105, तो ये इक्वल क्या हो जाएगा 105 माइनस में, तो यहाँ पे क्या आंसर आ गया आपका ए का मान माइनस 35/3 हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने बस यहाँ पे आप लोग को थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ, सिर्फ माइनस लगाना था और कुछ नहीं, तो यहाँ पे हम लोग माइनस सब जगह ऐड कर दिए, तो यहाँ पे भी माइनस कर दिए, तो मेरा आ गया 85 85 बाय क्या आ गया 3 आ गया। तो ये 9 इक्वल निकल गया, ठीक है। थोड़ा सा दिक्कत हुआ था तो आप पूर्ण पेन आप लोग समझ ही गए होंगे। तो हमको निकालने के लिए जो बोल रहा था वो निकाल लिए, ये निकाल लिए और A9 निकाल लिए। देखिए यहाँ पे A9 निकाले 85/3 और ए निकाले -35/3 निकाल लिए। तो पूर्ण पेन आप लोग समझ ही गए। तो वीडियो अच्छी लगी तो यार वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर देना। तो फ्रेंड्स हम लोग दूसरे पार्ट में हम लोग देखेंगे 5 से लेकर 10 तक का हिसाब। ये वीडियो बहुत बड़ा हो गया, इसलिए आप लोग पूर्ण पेन देख लीजिएगा और कोई भी चीज़ हो, आप लोग को प्रॉब्लम हो, समस्या हो, कमेंट करके ज़रूर बताना। Thanks for watching my video. मिलते हैं एक नई वीडियो को लेकर। जय हिंद, जय भारत।